नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव अब अपने अंतिम पड़ाव पर है और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि आज 10 नवंबर है और बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो आज घोषित होने वाले हैं। वही मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे जो घोषित किए जाएंगे उसके लिए बिहार के 38 जिलों में 55 मतगणना केंद्र बनाए गए हैं जहां पर वोटों की गिनती हो रही है। तो वही मैं आपको बता दूं कि रुझानों की अगर बात करें तो NDA को महागठबंधन जबरदस्त टक्कर देता आ रहा है और NDA भी अब कभी आगे जा रहा है तो कभी पीछे भी आ रहा है, बैकफुट पे भी आ रहा है, लेकिन जबरदस्त टक्कर है, बराबरी की टक्कर है। लेकिन जीतेगा कौन ये तो आखिर में पता चलेगा और आज ही के दिन पता चलेगा। और मतगणना होने के बाद जब पूरी तरीके से काउंटिंग हो जाएगी उसके बाद ही वोटों की गिनती के बाद ये साफ होगा कि सरकार किसकी बनने वाली है आने वाले वक्त में, आने वाला सरकार आखिर कौन होगा, किसकी पार्टी की सरकार होगी, कौन बनेगा बिहार का मुख्यमंत्री, ये तो आज का नतीजा ही घोषित कर देगा। लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के लिए एक नाम मैं आपको बता दूं, एक ऐसा नाम भी रातों रात बिहार में चमका जो हर एक लोगों ने जाना, वो नाम है pushpam priya चौधरी, जो कि जो कि PLURALS PARTY की अध्यक्ष हैं और अपनी पार्टी की अध्यक्षता में उन्होंने बिहार में घूम घूम कर जनसभाओं को संबोधित किया, साथ ही साथ बिहार की जनता से वो जाकर मिली, बिहार की जनता को उनके पक्ष में वोट करने की अपील भी की। लेकिन शायद अगर हम, अगर हम वोटों की बात करें, रुझानों की बात करें, तो बिहार की जनता ने pushpam priya चौधरी को सिरे से नकार दिया है। बात हम इसलिए भी करें क्योंकि पटना के बांकीपुर विधानसभा क्षेत्र से pushpam priya चौधरी PLURALS PARTY की तरफ से खड़ी हुई, उन्हीं की पार्टी है, उनके अध्यक्ष हैं और वहां से वो खड़ी हुई। साथ ही साथ उनको टक्कर दे रहे हैं वहां से कांग्रेस के लव सिन्हा तो बीजेपी के नितिन नवीन। लेकिन बीजेपी के नितिन नवीन ने बाजी मार ली है फिलहाल। और मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस के लव सिन्हा है वो भी पीछे चल रहे हैं और PLURALS PARTY की अध्यक्ष pushpam priya चौधरी की बात की जाए तो वो काफी पीछे है। उन्हें अगर बात करें बांकीपुर विधानसभा क्षेत्र में तो उन्हें तकरीबन 1066 वोट मिले, लेकिन वहां पर उन्हें नोटा की अगर हम बात करें तो जो लोगों ने जो वोट नहीं दिया, अपने मत का प्रयोग नहीं किया, नोटा की, नोटा का जो बटन दबाया वहां के लोगों ने, उनकी गिनती जो हुई है वो 266 लोगों ने वहां पर नोटा का बटन दबाया है और 1066 लोगों ने वोट दिया है। ईवीएम वोट की हम बात करें, वोट दिया है pushpam priya चौधरी को। अब बात हम करते हैं pushpam priya चौधरी के गढ़ की, बिस्फी। बिस्फी विधानसभा क्षेत्र से pushpam priya चौधरी वहां से भी खड़ी हुई, लेकिन उन्हें वहां भी करारी शिकस्त झेलनी पड़ रही है। आपको मैं बता दूं, आपको मैं बता दूं कि बिस्फी विधानसभा क्षेत्र से भी pushpam priya चौधरी को कुछ ज्यादा वोट नहीं मिला है। तीन सौ वोट pushpam priya चौधरी को मिले हैं, तो वहीं बिस्फी की जनता ने जो नोटा का बटन दबाया है वो 1314 है। अब आप इससे खुद समझ सकते हैं कि बिस्फी की जनता, जो कि बिस्फी उनका गढ़ है, बिस्फी की जनता ने भी pushpam priya चौधरी की वादे को, उनकी जो विजन है, उनके सीएम बनने का सपना, सब कुछ वहां की भी जनता ने चूर चूर करके रख दिया। आपको बता दें कि pushpam priya चौधरी को तकरीबन तीन सौ अंठानवे वोट ही मिले हैं वहां बिस्फी में, बिस्फी विधानसभा में, और वहां पे जो नोटा का बटन दबाया गया है वो 1314 लोगों ने दबाया। तो अब इस चीज से आप क्लियर समझ सकते हैं, साफ साफ है कि बिस्फी की जनता जो कि नोटा का बटन दबा रही है वो तक भी pushpam priya चौधरी को उन्होंने वोट नहीं दिया। तो यानी कि इससे साफ हो रहा है कि pushpam priya चौधरी का मुख्यमंत्री, बिहार का मुख्यमंत्री बनने का सपना अब सपना ही रह जाएगा, ये पूरा नहीं हो पाएगा। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा चुनाव की मतगणना जारी है, देर रात तक मतगणना चलने वाली है, उसके बाद ही रिजल्ट्स क्लियर किए जाएंगे, सामने मीडिया में ये रिजल्ट्स भी घोषित किए जाएंगे, जनता के बीच घोषित किए जाएंगे और पता चलेगा आखिर में कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि pushpam priya चौधरी जो हैं उनको बांकीपुर से एक हजार छियासठ वोट मिला है, तो नोटा का बटन जो दबाया है बांकीपुर विधानसभा के लोगों ने वो दो सौ छियासठ है, वहां भी नाराजगी। और अगर उनके गढ़ की बात करें बिस्फी की, तो तीन सौ अंठानवे महज वोट उनको मिला है उनके गढ़ में, और नोटा का बटन जो दबाया गया है वो, वो भी एक हजार सोलह, हजार से ऊपर ही लोगों ने नोटा का बटन दबा दिया है बिस्फी में। यानी कि नोटा का जो बटन दबाया लोगों ने वहां पे, वो pushpam priya चौधरी को भी उन्होंने वोट वहां नहीं दिया है। तो अब क्या होगा बिहार विधानसभा चुनाव का रिजल्ट, कौन बनेगा मुख्यमंत्री, किसकी होगी सरकार, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ऐसे में अगर pushpam priya चौधरी को तकरीबन 20% भी अगर उनके प्रत्याशियों को जीत ना मिली तो ऐसे में उनकी जमानत जो है वो भी जब्त कर ली जाएगी। अब क्या कुछ होने वाला है वो आगे ही पता चलने वाला है, लेकिन ये बिहार विधानसभा चुनाव बेहद दिलचस्प होता जा रहा है, कड़ी टक्कर दी जा रही है दोनों पार्टी आपस में, महागठबंधन और NDA अभी जिस तरीके से टक्कर दे रही है, बाकी की सारी पार्टी पीछे हो गई है, और जिस तरीके से महागठबंधन और NDA चल रहा है, अब वक्त बताएगा कौन जीतेगा, कौन मारेगा बाजी, किसकी होगी हार और कौन जीतेगा बिहार। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS.